सरकार द्वारा सेना को अतिरिक्त फंड नहीं दिए जाने के कारण सैनिकों अपने पैसे से यूनिफॉर्म और दूसरे कपड़े खरीदने पड़ेंगे। भारतीय सेना ने सरकारी ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों से अपनी खरीदारी में भारी कटौती करने का फैसला लिया है। यह फैसला छोटे युद्ध की स्थिति में फौरी तौर पर महत्वपूर्ण गोला बारूद खरीदने के लिए पैसा बचाने के उद्देश्य से किया गया है। पोर्ट के मुताबिक आर्डिनेंस फैक्ट्री से सप्लाई होने वाले प्रॉडक्ट्स को चौरानवे फीसदी से कम करके पचास फीसदी पर लाया जाएगा। सेना को यह कदम इसलिए उठाना पड़ रहा है क्योंकि केंद्र ने गोला बारूद की आपातकालीन खरीदारी के लिए अतिरिक्त फंड नहीं दिया है। इस कदम से सैनिकों को वर्दी की सप्लाई प्रभावित होगी। ऐसे में सैनिकों को अपने पैसे से यूनिफॉर्म और दूसरे कपड़े सिविलियन मार्केट से खरीदने पड़ेंगे। बताया जा रहा है कि कुछ गाड़ियों के पुर्जों की खरीदारी भी प्रभावित होगी। सेना आपातकालीन गोला बारूद के स्टॉक को बनाए रखने के लिए तीन प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है, जिसके लिए हजारों करोड़ रुपए के फंड की जरूरत है। इस मामले से जुड़े अधिकारियों ने इकनॉमिक टाइम्स को बताया कि ऐसी स्थिति में सेना अपने न्यूनतम बजट में ही व्यवस्था बनाने में जुटी। वित्त वर्ष 2018 से 19 के बजट को देखते हुए अधिकारियों ने बताया कि सेना के पास आर्डनेंस फैक्ट्री से सप्लाई की कटौती के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है। सेना जिन तीन प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है उसमें से केवल एक ही शुरू हो पाया है। अधिकारियों का कहना है कि पिछले कई सालों से फंड की कमी की वजह से ये आपातकालीन प्रोजेक्ट्स प्रभावित हुए हैं। अधिकारी ने बताया कि आपातकालीन खरीदारी के लिए 5000 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, जबकि छह हजार सात सौ उनतालीस दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए का भुगतान अभी बाकी है। दस एक ऑर्डर के इस प्रोजेक्ट पर अब कुल खर्च इकतीस हजार सात सौ उनतालीस दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए है। केंद्र ने साफ कर दिया है कि इसकी व्यवस्था अपने बजट से करो। उन्होंने आगे जोड़ा कि गोला बारूद और स्पेयर की कमी इसलिए है क्योंकि ऑर्डनेंस फैक्ट्रीज आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम नहीं है। उन्होंने बताया कि सेना के इस कदम से हर साल करीब 3,500 करोड़ रुपए बचेंगे। उन्होंने कहा कि हम इसमें 4,000 करोड़ रुपए और जोड़कर इस राशि को सालाना 7,000 से 8,000 करोड़ रुपए तक लेकर आएंगे।